नमस्कार, मैं Brij Mohan Suri motivational speaker Sai Granth writer red book expert स्वागत कर रहा हूं आपका आपके इस चैनल में। आज हम बात करेंगे गर्म पानी से आप अपना मोटापा कम कर सकते हैं। जी हाँ, यदि आपको लगता है कि आपका पेट बड़ा हुआ है या शरीर में फैट अधिक है तो गर्म पानी का सेवन एक तरीके से करें और आप देखेंगे कि फैट बहुत अधिक कम हो गया है। हर एक चीज़ का सेवन करने का कुछ तरीका होता है और हर एक तरीका अलग-अलग लाभ देता है। यदि आप सही ढंग से गर्म पानी का इस्तेमाल करते हैं तो आपका मोटापा कम हो जाएगा, आपकी फैट कम हो जाएगी और आप महसूस करेंगे कि आपके शरीर से चर्बी पिघल कर बाहर चली गई है और आपका इंचेस के साथ-साथ वजन भी कम हो गया है और बहुत जल्द कम होता है। ये नहीं कि समय लगता है, बहुत अधिक जल्दी, बहुत जल्द होता है ये सब। क्या करना है, एक तो आपने सुबह सुबह पानी पीना है, फिर खाने के बाद भी यदि एक घंटा पानी नहीं पीना है, उसके बाद भी गर्म पानी पीना है। कोशिश कीजिए कि पूरा दिन जब भी पानी पिएं गर्म पानी पिएं, परंतु यदि गर्म पानी नहीं है तो दूसरा पानी पी लेना है। ये नहीं कि फिर दूसरा पानी भी नहीं पीना है, दूसरा पानी पी सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, परंतु कोशिश करें कि गर्म पानी पिएं तो ज़्यादा अच्छा है। वैसे खाने के बाद यदि आप एक घंटा पैंतालीस मिनट पानी ना पिएं तो बहुत ही अच्छा होता है। और जैसा मैंने अभी बताया आपको कि सुबह के वक्त जब आप पानी पिएंगे तो उसमें नींबू डालेंगे और शहद डालेंगे और वह पानी का सेवन करेंगे और वह पानी गर्म होना चाहिए। जितना अधिक गर्म हो उतना अच्छा है। इसी के प्रकार रात के वक्त सोते वक्त बिल्कुल बेड पर जाते वक्त जब आप पानी पिएंगे वो बहुत अधिक गर्म होना चाहिए, जिसे आप चाय जैसा पिएंगे, जैसे चाय पीते हैं चुस्की चुस्की करके पिएंगे। इससे आपकी फूड पाइप बिल्कुल वॉश हो जाएगी, बैक्टीरियाज का वहाँ पर जमाव नहीं होगा और आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। इसी प्रकार दिन में जितनी बार पानी पीते हैं यदि गर्म पिएं तो बहुत अधिक लाभ मिलता है। यदि दिन में दो तीन बार चाय की तरह गर्म गर्म पानी पिएं तो बहुत अधिक लाभ मिलता है। यदि उसमें अदरक का रस और थोड़ा सा शहद डाल लें तो और भी लाभ मिलता है। ये शाम के वक्त आप कर सकते हैं। तो ये सब आपने इस ढंग से करना है। थोड़ा खाने पर ध्यान दीजिए कि जो खाना आप खाते हैं, यदि ऑयली खाना कहीं खाना पड़ जाता है तो उसके बाद कभी भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह मत लें, ठंडी चीज़ मत लें, कोशिश करें चाय लें, कॉफ़ी लें या गर्म पानी लें। ये नहीं है कि आप उसके बाद कोल्ड ड्रिंक पी रहे हैं। कोल्ड ड्रिंक पीने से वो जम जाएगी पेट में और आपको प्रॉब्लम होगा, यानी जो हम ऑयली लेते हैं वो प्रॉब्लम करता है। कोशिश कीजिए कि एक घंटा पैंतालीस मिनट पानी का सेवन ना करें खाने के बाद, परंतु यदि इतना समय आप नहीं रह सकते हैं, आपको मुश्किल होती है, तो कम से कम 45 मिनट मत पिएं। हमारी जीभा से और हमारी बॉडी से जो एंजाइम्स निकलते हैं, जब हम पानी पी लेते हैं तो उनका रूप बदल जाता है। यानी कुदरत ने एक नियम बना रखा है, एक तरीका बना रखा है कि जब हम भोजन करते हैं, भोजन पेट में जाता है तो एक अग्नि अपने आप प्रज्वलित होती है जो हमारे खाने को हजम करती है। परंतु जब हम पानी पी लेते हैं तो वो अग्नि शांत हो जाती है, जिससे खाना पूरे समय पर पच नहीं पाता है और बासी हो जाता है। जैसे डाइनिंग टेबल पर खुला खाना पड़ा हो, ख़राब हो जाता है, ऐसे ही हमारे पेट में वो ख़राब हो जाता है, जिससे अपच, गैस और बहुत सारी प्रॉब्लम हमें क्रिएट होती हैं, जो फिर हमें फैट देती हैं। यदि आप ठीक ढंग से खाना खाएं, नियम समझें खाने के, तो आप कभी भी रोगी नहीं होंगे, क्योंकि प्रत्येक रोग पेट से ही शुरू होता है। यदि इस ढंग से खाएंगे तो बहुत अधिक लाभ मिलेगा। गर्म पानी का प्रयोग समय समय पर करते रहेंगे तो और अधिक लाभ मिलेगा, क्योंकि गर्म पानी अपने आप में ही एक अमृत के समान है, जो आपकी बॉडी से अनावश्यक चर्बी को बाहर निकाल देता है। इसमें जब नींबू डालना है तो उसी समय डालना है, ये नहीं कि आपने वो पानी तैयार किया, ठंडा हो गया, फिर गर्म किया, ऐसा नहीं है। गर्म पानी करें, उसके बाद नींबू निचोड़ें, उसके बाद शहद डालें और पी लें। उसको पड़ा मत रहने दें, वरना वो और अधिक नुकसान करेगा। ताज़ा लें और ताज़ा ही पिएं, बासी हो जाए तो फेंक दें, नया बना लें। इस प्रकार आप देखेंगे कि आपको बहुत अधिक लाभ हुआ है। और रात के वक्त जो पानी पीना है उसमें शहद डालने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल पानी पी सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इस प्रकार आपको बहुत अधिक लाभ मिलेगा। आप देखेंगे कि चर्बी भी कम हो रही है, आपका वेट भी लूज हो रहा है। थोड़ा खाने पर यदि आप ध्यान दें तो बहुत ही अच्छा रहेगा। मिर्च वगैरह ज़्यादा ना खाएं, खट्टा ज़्यादा ना खाएं तो और भी अधिक लाभ मिलता है। अब मैं यहाँ पर वीडियो समाप्त करूँगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करें, क्योंकि मुझे अच्छा लगेगा आप लाइक करेंगे। और यदि आपको लगता है कि दूसरे लोगों को ये वीडियो देखनी चाहिए, उनको लाभ मिलेगा, तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। शेयर करने से दूसरे लोग भी इसका लाभ उठा सकते हैं। यदि ये चैनल अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि सब्सक्राइब करेंगे तो मेरे अन्य वीडियो भी आपको मिलते रहेंगे। तो अब मैं इजाज़त चाहूँगा। नमस्कार, खुश रहिए और अपना ध्यान रखिए।